हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितिन और आपका स्वागत है मेरे चैनल NITEENS PEDIA पर। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं Newton's Law of motion के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला लॉ है Newton's first law of motion, जिसके according every body remains in a state of rest और uniform motion unless acted upon by a net external force. मतलब कोई भी चीज़ हमेशा एक ही जगह पर रहेगी जब तक कोई उसे फोर्स लगा के मूव ना करे। फॉर एग्जाम्पल, यह एक फुटबॉल है जो हमेशा रेस्ट में रहेगा जब तक कोई बंदा आके उसको फोर्स लगा के डिस्टर्ब ना करे। नेक्स्ट है Newton's second law of motion, जिसको हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं, जो मैथमेटिकल फॉर्म में है force is equal to mass into acceleration. मतलब जितना ऑब्जेक्ट का मास ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा उसको फोर्स लगाना पड़ेगा मूव करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, यह एक छोटा पत्थर है जिसको मूव करने के लिए कम फोर्स लगाना पड़ेगा क्योंकि उसका मास कम है। सिमिलरली यह एक एलिफेंट है जिसको मूव करने के लिए ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। वाई? बिकॉज उसका मास ज़्यादा है। तो इसी पर जो सेकंड लॉ है वह डिपेंड करता है। नेक्स्ट है Newton's third law of motion, जो बताता है for every action there is an equal and opposite reaction. मतलब अगर आपने कोई भी एक्शन किया तो हमेशा उसका अपोजिट आपको मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, सपोज आप इस बोट में से जब यहाँ पर कूदोगे तो इस पर आप एक बैकवर्ड साइड में फोर्स लगा रहे हो, उतना ही फोर्स वह बोट आपके ऊपर लगाएगी, जिसकी वजह से आप यहाँ पर लैंड करोगे। रॉकेट की केस में जितना फोर्स बर्निंग गैस लैंड पर लगाएगी उतना ही फोर्स लैंड ऊपर की तरफ रॉकेट पर लगाएगी, जिसकी वजह से रॉकेट ऊपर जाएगा। इन स्केटिंग जितना फोर्स आप रोड पर नीचे की तरफ लगाओगे उतना ही फोर्स रोड नीचे से ऊपर की तरफ लगाएगा, जिसकी वजह से आप फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव होगे। उम्मीद है दोस्तों कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।